नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आप सभी का अपने YouTube channel Garima IAS में स्वागत करता हूं। आज दिन है बृहस्पतिवार और तारीख की बात करें तो आज 23 तारीख नवंबर का माह चल रहा है 2017। दोस्तों, आप सभी को मैं ये बताना चाहता हूं कि मैंने आप सभी से जो है पिछले वीडियो में जो है मैंने ये कहा था कि मैं तुरंत जो है भारतीय सं, भारतीय संविधान में हम शुरू से उसका वीडियो जो है सबसे पहले डालने का प्रयत्न करेंगे, जो कि मेरे द्वारा बनाए गए नोट्स से संबंधित रहेगा। तो मैंने सोचा कि मैं शुरू से ही इसको पहले आप लोगों को ले चलूं एक एक करके। सबसे पहले हम लोग भारतीय संवैधानिक उसके विकास के बारे में जानेंगे कि किन तरह से हमारा जो वर्तमान संविधान है किन तरीके से अस्तित्व में आता है, इसके बारे में। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग थोड़ा संविधान को देख लेते हैं और हम लोगों को क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, क्या-क्या चीज़ें कवर करनी है इसके अंतर्गत, उसको हम लोग देख लेते हैं। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि हम लोग जो है भारतीय संविधान को शुरू करने से पहले हम कुछ विषय सूची आप सभी को दिए हुए हैं, अर्थात हमको किन किन चैप्टर को पढ़ना है उसके बारे में हम आपको दिखा दिए हैं। तो सबसे पहले आइए हम उन चैप्टरों को देख लेते हैं। तो सबसे पहले सबसे पहले दोस्तों हम इसकी विषय सूची को हम लोग देख लेते हैं एक एक करके, उसके बाद हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। सबसे जो पहले पढ़ना है हमको भारतीय संवैधानिक विकास, अर्थात भारतीय संविधान का विकास पढ़ना है, ठीक। अर्थात हमारा जो वर्तमान का जो संविधान है वो जैसा अभी वर्तमान में है वह जो है एका एक एक तरीके से बोला जाए या एक ही समय में ऐसा ही बनाया नहीं गया। इसमें जो है धीरे धीरे सुधार हुए और यह सुधार जो है काफ़ी लंबा चला और इसमें कहीं ना कहीं ब्रिटिश शासन का जो हमारे ऊपर एक तरीके से बोलिए उपनिवेश स्थापित था, उनके द्वारा जो कानून लाया गया वही जो है हमारे वर्तमान संविधान के विकास में जो है सहायक हुए, जो कि अभी वर्तमान में जो संविधान है। तो दूसरे हम चैप्टर की बात करें कि संविधान की रचना से संबंधित है, कि संविधान की रचना कैसे हुआ, इसके लिए संविधान सभा का गठन हुआ, कब हुआ, कैबिनेट मिशन आया आदि आदि के बारे में इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे संविधान के स्रोत के बारे में, अर्थात संविधान के स्रोत कहाँ कहाँ से लिए गए, कौन कौन से प्रावधान किस किस देशों से जो है शामिल किए गए हैं, ठीक। जैसे कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं और मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, संसदीय व्यवस्था इत्यादि इत्यादि के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, ठीक। उसके बारे में आता है कि भारतीय संविधान के भाग, चौथे नंबर में देख लीजिए कि चौथे नंबर में पढ़ना है। ये तो हो गया एक दो तीन चार तो हो गया। अब भारतीय संविधान के भाग हम लोग पढ़ेंगे।
तो भारतीय संविधान के भाग में जब हम इनके पूरे भाग को पढ़ लेंगे तो भारतीय संविधान जो है समाप्त हो जाएगा। ठीक, उतना ही चीज़ों को तो पढ़ना ही है, बाईस भाग है संविधान में, और हम लोग अनुसूचियों को भी देखेंगे, बारह अनुसूचियां हैं उनको भी साथ में लेकर के चलेंगे। पांचवें चैप्टर की बात करें तो इसमें है संविधान की प्रस्तावना। संविधान की प्रस्तावना जो है एक तरीके से बोल लीजिए कि एक आईना है, एक मिरर है आपको अपने संविधान का, जो कि तुरंत आपको दिखा देगा कि संविधान में है क्या। मूलभूत जो भी तत्व है ना, यह संविधान की प्रस्तावना में जो है उल्लिखित है, ठीक, उल्लेख कर दिए गए हैं, ठीक। उसके बाद है संघ और उसका राज्य क्षेत्र हम लोग पढ़ेंगे। संघ और उसका राज्य क्षेत्र अर्थात हमारे संघ है और कौन भारतीय संघ में जो कितने राज्य हैं, उनतीस राज्य हैं और सात केंद्र शासित प्रदेश, उन्हीं के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, उनके क्षेत्र के बारे में कौन कौन से क्षेत्र आते हैं, ठीक, और उनके नाम नाम को लेकर के उनके नाम के बारे में, ठीक। उसके बाद है नागरिकता, सात नंबर में देखिए नागरिकता के बारे में पढ़ना है। नागरिकता जो है किसी भी राष्ट्र के लिए, किसी भी देश में रहने के लिए आपको पता होना चाहिए कि वहाँ की नागरिकता होनी चाहिए, अर्थात तो वहाँ के स्थानीय सरकार द्वारा यह प्रमाणित किया गया हो कि व्यक्ति विशेष जो है उस देश का व्यक्ति है, तो ही उसे जो है नागरिकता दी जाती है। उसके बाद हम लोग आठ नंबर को देख लेते हैं जल्दी से करके, मौलिक अधिकार के बारे में पढ़ना। मौलिक अधिकार अब कहाँ से लिया गया है इसके बारे में हम लोग विशेष तौर पर पढ़ेंगे। इतना ही समझिए कि यह मौलिक अधिकार जो है अमेरिका के कानून से लिया गया है। उसके बाद राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में हम लोग को पढ़ना है, ठीक, जो कि आयरलैंड के संविधान से लिया गया है राज्य के नीति निर्देशक तत्व। बस इतना ही समझिए कि यह जो है कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने के लिए जो है इसका जो है स्थापना किया जाता है, इसको लाया जाता है, ठीक। मौलिक कर्तव्य जो है पूर्व सोवियत संघ, पूर्व सोवियत संघ के जो है संविधान से लिया गया मौलिक कर्तव्य क्या है उनको जो है आप लोगों को पता होगा कि अनुच्छेद इक्यावन क में जो है मौलिक कर्तव्य वर्णित है, आप लोगों को पता होगा। मैंने तो मौलिक कर्तव्य आप लोगों को बता दिए हैं। मौलिक कर्तव्य में किन किन चीज़ों को जो है एक व्यक्ति विशेष को निश्चित तौर पर करनी चाहिए, ये सारी चीज़ें जो है उल्लिखित है। उसके बाद संघीय कार्यपालिका है। संघीय कार्यपालिका में देखिए, संघीय कार्यपालिका ग्यारह में, संघीय कार्यपालिका में हम लोगों को क्या क्या पढ़ना है आप लोगों को बता दें। संघीय कार्यपालिका में जो हम राष्ट्रपति के बारे में पढ़ेंगे तथा संसदीय जितने राष्ट्रपति हैं, प्रधानमंत्री है, महान्यायवादी हैं इत्यादि इत्यादि के बारे में पढ़ेंगे। और जितने भी संसद के जो भी प्रक्रिया होते हैं कानून बनाने से संबंधित, उन सारे चीज़ों को जो है पढ़ेंगे, सारे मैकेनिज्म को पढ़ेंगे। उसके बाद बारह नंबर में है संसद। संसद क्या होता है तो यह इसके बारे में हम लोग जानेंगे। संसद के दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा इत्यादि इत्यादि के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद न्यायपालिका के बारे में हम लोग पढ़ेंगे।
न्यायपालिका के बारे में हम लोग देखेंगे, सुप्रीम कोर्ट के बारे में, उनके बाद उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय के बारे में, उसके बाद उसके अधीन जो है जितने भी अधीनस्थ न्यायालय हैं उनको हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। चौदह नंबर पॉइंट की बात करें तो यह जो है राज्य की कार्यपालिका के बारे में बात करेंगे, राज्य की जो भी कार्यपालिका है उसके बारे में। अब राज्य की, यहाँ पर संघ के पहले हम लोग पढ़ रहे थे, अब राज्य की, अब राज्य की कार्यपालिका कौन होता है तो आपको पता होना चाहिए। राज्य की कार्यपालिका के अंतर्गत जो है आपको आ जाएगा मुख्यमंत्री आ जाएगा, राष्ट्र आपको राज्यपाल आ जाएगा, राष्ट्रपति नहीं आएगा। राज्य में थोड़ी ही होता है, वह तो देश के लिए होता है, वो राष्ट्र राष्ट्र के लिए होता है। और वहाँ के जो है मंत्री आ जाएंगे, राज्य स्तरीय जो भी मंत्री बनाए जाते हैं वे सारे इसके अंतर्गत जो है आ जाएंगे। उसके बाद राज्य विधानमंडल को हम लोग देखेंगे। राज्य विधानमंडल आप लोग सभी सभी लोग जो है परिचित है राज्य विधानमंडल से। राज्य विधानमंडल के दो भाग होते हैं, एक राज्य विधानसभा और राज्य विधान परिषद। तो सभी राज्यों में तो आप लोगों को पता ही है कि सभी राज्य में जो है राज्य विधान परिषद नहीं है। इसके बारे में हम लोग देखेंगे कहाँ कहाँ पर जो है राज्य विधान परिषद है और कहाँ, और विधानसभा तो सभी जगह है, ठीक। हम लोग देखेंगे, खैर उसको हम लोग अच्छे तरीके से जो है आगे डिस्क्राइब करके जो है देखेंगे। और उसके बाद में है सोलह नंबर में केंद्र राज्य संबंध, इनमें कौन कौन से संबंध है दोनों के बीच में, किनको किनको कौन कौन सी शक्तियां दी गई है इत्यादि इत्यादि से संबंधित जो है हम लोग देखेंगे। उसके बाद निर्वाचन से संबंधित हम लोग जानेंगे कि भारत में जो है जितने भी निर्वाचन कराए जाते हैं, जो भी चुनाव, चाहे वह लोकसभा का हो, राज्यसभा का हो, या की स्थानीय स्तर का निकाय का चुनाव हो, या विधान मंडल का जो है चुनाव हो, कि कोई भी चुनाव हो। उसके बाद जो है हम लोग अठारह में राजभाषा के बारे में पढ़ेंगे, जो कि संविधान में जो है बाईस राजभाषा का वर्णन है। उसके बारे में संविधान में जो भाषा भाषा है उनमें बाईस भाषा है और उन्हीं के बारे में हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। उसके बाद है लोक सेवा आयोग, जो आप लोग सभी जो आप लोग तैयारी कर रहे हैं सिविल सेवा तैयारी के, ये हम ही लोग से संबंधित है लोक सेवा आयोग, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक। उसके बाद आपात उपबंध, आपात उपबंध किए गए हैं। आपात उपबंध, आपात मतलब आप लोगों को बताया थे संकट काल से संबंधित, देश में जो भी संकट की स्थिति बनती है उससे संबंधित जो है उपबंध संविधान में जो है किए गए हैं। उसके बाद इक्कीस नंबर में जो है संविधान का संशोधन, आप लोगों को पता होगा कि संविधान में कोई भी अगर खामियां आ जाती है, अगर जो कि किसी के मौलिक अधिकार को प्रभावित कर रही है या वह कानून जो है उचित नहीं है, तो उस स्थिति में जो है उसमें संशोधन किए जाते हैं, अर्थात उसमें बदलाव किए जाते हैं, तब्दीली लाई जाती है, ठीक। तो उसको तब्दीली ला करके और फिर कुछ नया चीज़ों को जोड़ा जाता है, या अगर जो भी चीज़ें हैं और जो भी कानून बनाए गए हैं उससे जो है दूसरों के मौलिक अधिकार हनन हो रहे हैं, तो उस स्थिति में जो है उस संविधान में संशोधन करके उसको हटाया भी जा सकता है। उसके बाद संविधान के प्रमुख संशोधन को देखेंगे, जिससे कि प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। उसके बाद मेरे कुछ विचार रहेंगे इस संविधान पर, ठीक। मेरे मतलब कि हम सारांश थोड़ा एक बार देख लेंगे, ज़्यादा देर के लिए नहीं, कुछ ही देर के लिए उसके जो है इसके बारे में हम लोग देखेंगे। यहाँ पर हम आप लोगों के लिए सुविचार लिखे हुए हैं, थोड़ा इसको देख लीजिए।
सुविचार में हम ये बताएँ कि क्रोध जो है उबलते जल की तरह होता है, जिसमें खुद की छाया दिखाई नहीं पड़ती। आप लोग थोड़ा गौर से इसको सोचने का प्रयास कीजिएगा कि हम ऐसा क्यों लिखे हैं। क्रोध जो है उबलते जल की तरह होती है। आप लोग जब देखते होइएगा कि जल जब उबलता है उसमें आप लोग झाँक कर देखने का प्रयास कीजिएगा, आपका जो है चेहरा नहीं दिखाई देगा। तो उस स्थिति में हम कहना यही चाह रहे हैं, जब क्रोध आती है तो आप पे इतना हावी आ जाती है, हावी हो जाता है कि आप किसी भी परिस्थिति में कुछ भी कर दीजिएगा। तो इसलिए हम यही गुजारिश करेंगे आप सभी से कि आप जो है क्रोध न करें और अपने आप को जो है हमेशा कंट्रोल में रखें, नियंत्रण में रखें, ठीक। इससे आप ऊंचाई की ऊंचाई की ओर अग्रसर होंगे और अपने अपने उपलब्धि की ऊंचाइयों को जो है छू सकेंगे, ठीक। आइए भारतीय संविधान का विकास थोड़ा हम लोग देख लेते हैं। भारतीय संविधान का विकास हम लोग पढ़ें, उससे पहले जो है ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को हम लोग देख लेंगे। यहाँ पे सोलहवीं शताब्दी के अंत में लंदन के कुछ व्यापारियों ने भारत से व्यापार करने के लिए लंदन कंपनी की स्थापना की। लंदन कंपनी की जो स्थापना की उन्हीं का नाम जो था ईस्ट इंडिया कंपनी भी था, ठीक। कब की? सोलहवीं शताब्दी के अंत में। कौन की? लंदन के कुछ व्यापारियों ने। लंदन के कुछ व्यापारी ने, लंदन, लंदन कहाँ पड़ता है? तो ब्रिटेन में। आप लोगों को पता होना चाहिए लंदन कहाँ पड़ता है, तो ब्रिटेन में। ब्रिटेन की राजधानी कहाँ है? लंदन, ठीक। तो भारत से व्यापार करने के लिए लंदन कंपनी की स्थापना की। अब सोलह सौ ईस्वी, सोलहवीं शताब्दी क्या होता है, तो पंद्रह सौ ईस्वी से लेकर के पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी तक का जो सन है वही सोलहवीं, सोलह, सोलहवीं शताब्दी होता है, ठीक। आप यहाँ पर देखिए तो क्या होता है कि यह, यह तो लंदन कंपनी की स्थापना हो गई उस समय। और 1600 ईस्वी के अंतिम महीनों में, 1600 का ईस्वी, ईस्वी का अंतिम महीनों अर्थात दिसंबर का जो है माह चल रहा था 1600 ईस्वी में, अंतिम महीनों में लंदन कंपनी को भारत में जो है व्यापार करने का अधिकार पत्र मिला। अर्थात लंदन के जो भी वहाँ के स्थानीय जो भी व्यापारी थे जो भारत के साथ जो है व्यापार करना चाहते थे, वे सोच रहे थे कि हम अब जाएं, हम दूसरे जगहों पर जो है अब व्यापार करें, वहाँ से चीज़ों को लाएँ और यहाँ से जो है निर्यात आयात जो है दूसरे देशों के बीच जो है चला करे, ठीक। इसी सोच के साथ जो है वो भारत के साथ जो है व्यापार करना चाह रहे थे, ठीक। आपको बता पता होना चाहिए कि चौदह आपको चौदह सौ अंठानवे में और आपको पता होना चाहिए कि भारत का जो है खोज वास्को डी गामा ने किए थे। और वास्को डी गामा सर्वप्रथम जो है भारत में जो है पुर्तगाली यूरोपीय जो आए थे उनमें सबसे पहले पुर्तगाली भारत में जो है आए थे। और उसी समय से जो है एक एक करके जितने भी यूरोपीय थे वे जो है दूसरे देशों को जो है उपनिवेश के तौर पर स्थापित करने लगे। उपनिवेश क्या होता है इसके बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, इतना ही समझ लीजिए कि उपनिवेश वही होता है कि अपने अपने अपनी अर्थव्यवस्था जो है दूसरे देशों में जो है, दूसरे देशों को मान लीजिए कि आपका एक, मान लीजिए एक सपोज़ कीजिए कि एक गाँव का नाम है रामपुर और रामपुर पड़ता है एक गाँव और उसके बाद एक नदी है और नदी के उस पार दूसरा कोई गाँव है जहाँ का लोग जो है वहाँ पे प्रचुर मात्रा में संसाधन पाए जाते हैं, अर्थात खनिज संपदा है, उत्पादन के साधन जो है जितना भी वह सारे उपलब्ध है वहाँ पर। लेकिन वहाँ के लोग जो है बहुत भोले भाले हैं, एक तरीके से बोलिए कि उनको कुछ भी नए चीज़ों के बारे में पता ही नहीं है, उनका उपयोग करना नहीं जाते जानते हैं उन संसाधनों को। तो ये जो रामपुर का जो लोग हैं वे नदी पार करके जाते हैं और वहाँ पे देखते हैं तो सोचते हैं कि अरे यहाँ तो बहुत कुछ है, बहुत सारा चीज़ है, यहाँ से बहुत कुछ लिया जा सकता है, कमाया जा सकता है। इस सोच के साथ उन्होंने क्या किया कि उस देश में गए और वहाँ के जो भी लोग हैं उस पर शासन करना चालू कर दी, शुरू कर दिए और उसको जो है अपने अर्थव्यवस्था के तौर पर विकसित कर लिए। और अर्थव्यवस्था के किन तौर पर, तो कच्चे माल के स्रोत के तौर पर, अर्थात कि जितने भी वहाँ से कच्चे माल लाएँगे और अपने देश में बनाएँगे और वहाँ पर फिर ले जाकर है बेचेंगे। इसी तरीके से हम लोग अर्थशास्त्र में जो है विशेष तौर पर पढ़ेंगे, ठीक। तो बस मैं यही कहना चाह रहा था कि ये इसी से संबंधित उसी को जो है उपनिवेश बोला जाता है, ठीक। उसके बाद आइए इस पॉइंट को हम लोग देख लेते हैं कि सन 1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु होती है। आप सभी को पता होगा, हम इतिहास में जो पढ़ाएँगे कि 1707 ईस्वी में कैसे औरंगज़ेब की मृत्यु होती है और उसी के बाद से जो है आधुनिक इतिहास जो है हमारा प्रारंभ हो जाता है। ऐसे ये भी कहा जाता है कि बहादुर शाह ज़फ़र जो थे, बहादुर शाह ज़फ़र, उनकी जो थी मृत्यु के बाद से ही माना जाता है। बहादुर शाह द्वितीय जो थे, जिनको कि हम ज़फ़र बोल रहे हैं, बहादुर शाह द्वितीय, आप लोग देख लीजिएगा, बहादुर शाह जो द्वितीय थे, जिनको कि किन नामों से जाना जाता था, सा, सा, वो शायर भी कहा करते थे, उन्हीं के बारे में हम लोग पढ़ेंगे बहादुर शाह द्वितीय के बारे में। तो हम लोग का जो है इतिहास का चैप्टर है उसमें जो है विशेष रूप से कवर करेंगे, ठीक। तो 1707 में क्या होता है कि औरंगज़ेब की मृत्यु होता है। भारत का जो शासन शासन की प्रमुख शक्ति के रूप में जो है औरंगज़ेब विद्यमान थे। उत्तर भारत, दक्षिण भारत के कुछ हिस्सों तक गुलबर्गा था आदि आदि के बारे में जो है कुछ क्षेत्रों तक जो है उनका शासन था। और उत्तर भारत में भी माने मतलब कि औरंगज़ेब ही एक आखिरी मुगल शासक थे जिनका कि अपना शासन क्षेत्र अर्थात उनका साम्राज्य क्षेत्र जो था काफ़ी लंबा विस्तार था। और क्या हुआ कि उस उनके औरंगज़ेब जो है उनकी मृत्यु होती है और भारत की जो है केंद्रीय सत्ता जो है उनके बाद जो है कमज़ोर पड़ जाती है। उसके बाद कोई ऐसा नेतृत्वकर्ता नहीं मिलता है भारतीय शासन के लिए कि जो है आगे इसके लिए बढ़ सके। भारतीय शक्ति जब कमज़ोर होगी तो दूसरे देश जो है वो वो तो शासन करना चाहेंगे ही। उसी के साथ क्या होता है, साथ साथ जो है ईस्ट इंडिया कंपनी ने यहाँ के आंतरिक राजनीतिक गतिविधियों में हस्तक्षेप करना प्रारंभ कर दिया।
मान लीजिए कि अंग्रेज़ तो आए भारत में, लेकिन यहाँ के आंतरिक राजनीतिक गतिविधि जो थे उसमें जो है अब धीरे धीरे ये लोग हाथ लगाना शुरू कर दिए, अर्थात सोचे कि अब यहाँ के राजनीतिक गतिविधियों में इसमें पैठ बनाया जाए, इसमें पकड़ बनाया जाए, क्योंकि उनको तो कच्चा माल के स्रोत के तौर पर विकसित करना था भारत को, तो वे इसके लिए कर रहे थे, क्योंकि वह अगर राजनीतिक पदों पे आ जाते तो अपने मनमाने तरीके से जो है इसकी जो है काम कर सकते। तो सन सत्रह सौ संतानवे अगले पॉइंट को देख लेते हैं। सन सत्रह सौ संतावन में प्लासी का युद्ध होता है, ठीक। सन सत्रह सौ संतावन में प्लासी का युद्ध होता है या प्रथम युद्ध होता है, ठीक, जिसमें कि सिराजुद्दौला जो कि बंगाल का नवाब रहता है को पराजित कर कंपनी जो है बंगाल पर आधिपत्य जमाया। जो भी कंपनी आया था, जो ईस्ट इंडिया कंपनी, वो सत्रह सौ संतावन में क्या है कि अपना प्रभुत्व जमाने के लिए सोचा कि अब इनसे लड़ लड़ के यहाँ के स्थानीय जो भी छोटे मोटे जो प्रांतीय स्तर पर एक तरीके से बोल लीजिए जितने भी सूबे थे उन उनके जो भी हुआ करते थे वहाँ के एक तरीके से राजा के तौर पर, ठीक, उनको जो है पराजित करना शुरू कर दिए। नवाब थे सिराजुद्दौला जो है बंगाल के नवाब थे, तो इनको जो है वे पराजित करना शुरू कर दिए और उन उनको पराजित करके उनको अपने अधीन ले आए तथा उनको अपने गुलाम के तौर पर समझ लीजिए कि उनको बना लेते थे, ठीक। तो सन सत्रह सौ संतावन में प्लासी का युद्ध जो था, जो पहली बार लड़ा गया, पहली बार कब लड़ा गया? सन सत्रह सौ संतावन में प्लासी का युद्ध, ठीक। अंग्रेजों से जब हमारी युद्ध होती है, जिसमें कि सिराजुद्दौला जो है हमारे हमारे देश की तरफ से जो है लड़ते हैं अंग्रेजों से, और वे बंगाल के नवाब है, ठीक। सन सत्रह सौ उसके बाद जो है सन सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध कंपनी ने जीत हासिल होती है। उसके बाद सन सत्रह सौ संतावन के बाद जो है प्लासी के युद्ध के बाद सन सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध होता है। और ये यह युद्ध जो होती है, इसके बाद तो एक तरीके से बोल लीजिए कि ब्रिटिश कंपनी जो है उसकी और पकड़ जो है भारत में मजबूत हो जाती है और मजबूती के साथ उभरता है और यहाँ के राजनीति में उसका प्रभुत्व जो है और बढ़ जाता है। प्लासी का युद्ध क्या है इसके बारे में हम बता दिए हैं। बक्सर के युद्ध थोड़ा सा ऐसे हम इसके बारे में जो है इतिहास में विशेष रूप से जो है पढ़ेंगे। प्लासी का जो युद्ध हुआ था वह तेईस जून सत्रह सौ संतावन को संतावन ईस्वी को हुआ था। प्लासी जो है बंगाल के नादिया जिले, बंगाल में एक नादिया जिला है और भागीरथी नदी के बाएं किनारे पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है प्लासी? तो बंगाल के नादिया जिले में। किस नदी के किनारे? तो भागीरथी नदी के बाएं किनारे पर अवस्थित है, ठीक। अगले पॉइंट को देख लेते हैं। इस युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जो है रॉबर्ट क्लाइव ने किया। रॉबर्ट क्लाइव आप लोगों को पता होगा कि बंगाल का प्रथम गवर्नर था। रॉबर्ट रॉबर्ट क्लाइव बंगाल का प्रथम गवर्नर था, ठीक। तो उसी वही जो है अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कर रहा था प्लासी के युद्ध में। और नवाब जो है सिराजुद्दौला की सेना का नेतृत्व मीर जाफर, यार लतीफ खां और राजा दुर्लभ राय ने किया, ठीक। ये कौन कौन किए? नवाब सिराजुद्दौला की सेना का नेतृत्व मीर जाफर, यार लतीफ खां और राजा दुर्लभ राय। एक प्रश्न जो है upsc में पूछा गया है, आप लोग थोड़ा इसको देख लीजिएगा कि कौन ऐसा राजा था जो कि प्लासी युद्ध में, कौन ऐसा हिंदू राजा था जो कि प्लासी युद्ध में जो है सिराजुद्दौला की ओर से लड़ा? तो वो राजा दुर्लभ राय थे, हिंदू राजा, ठीक। आप लोग इसको थोड़ा नोट कर लीजिएगा। नोट क्या करिएगा, आप लोग वीडियो आई तो वीडियो आप ही का है, क्योंकि सारा चीज़ तो मैं आप ही लोगों के लिए ये सब दे ही रहा हूँ। प्लासी के युद्ध के समय जो है आलमगीर द्वितीय मुगल बादशाह था। ये भी पूछा जाता है कि प्लासी का युद्ध जब हुआ था उस समय कौन था मुगल बादशाह, तो आलमगीर द्वितीय, ठीक। आप लोग इसको याद रखिएगा। उसके बाद बक्सर के युद्ध में थोड़ा सा हम लोग जानते हैं कि बक्सर का युद्ध जो है 22 अक्टूबर सन सत्रह सौ चौंसठ को हुआ था। बक्सर का युद्ध है अंग्रेजों और मीर कासिम, बक्सर का युद्ध जो हुआ था यह अंग्रेजों, अंग्रेज एक तरफ थे और दूसरी तरफ थे मीर कासिम और अवध के नवाब शुजाउद्दौला। वहाँ पे सिराजुद्दौला थे, याद रखिएगा ये दोनों अलग अलग हैं। यह जो है शुजाउद्दौला और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेनाओं के बीच हुआ, ठीक। ए, एक तरफ तो अंग्रेज थे, ठीक, जो कि अंग्रेजों का नेतृत्व जो है हेक्टर मुनरो कर रहे थे, उनका नाम था हेक्टर मुनरो, ठीक, अंग्रेज थे। और दूसरे तरफ कौन कौन थे, एक साथ मीर कासिम थे और अवध के नवाब शुजाउद्दौला थे और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय। तीनों तीनों जो थे एक, एक, एक एकत्रित होकर मिल करके जो है अंग्रेजों से लड़े, ठीक। इसमें भी जो है अंग्रेज जो है विजयी होते हैं। इसमें भी हमारे स्थानीय जो भी नवाब होते हैं वो भी पराजित हो जाते हैं। आप लोगों को पता होगा कि शाह आलम तो पता है आप लोगों के बारे में, शाह आलम मुगल बादशाह थे। और यह जो आपको अवध जो मिल रहा है, आप लोग इसको लेकर के जो है कल्पना मत कीजिएगा। फिर हम वही बोलना चाहते हैं, दोहराना चाहते हैं कि यह कहाँ पड़ता है। अवध जो है उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग को कहा जाता था, ठीक, उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग को अवध प्राचीन का आपको मध्यकालीन काल में या प्राचीन काल में जो है कहा जाता था। इस युग में अवध, अवध की सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था, अंग्रेजों की सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था, तो हेक्टर मुनरो, ठीक। इस युद्ध में अंग्रेज जो है विजयी हुए। इस युद्ध के बाद अंग्रेजों की वास्तविक सत्ता जो है भारत में स्थापित हुई। यही युद्ध था जो जिसके बाद जो है अंग्रेजों की जो है वास्तविक सत्ता भारत में जो है स्थापित हुई। यहाँ पे हम रेगुलेटिंग एक्ट लिखती हैं, आप लोग लिखिएगा मत अभी, क्योंकि हम थोड़ा सा और चीज़ें बतानी थी, उससे पहले ही रेगुलेटिंग एक्ट को थोड़ा बता दिए थे कि कौन कौन से जो है अधिनियम ला, लाए गए हमारे भारतीय संविधान में सुधारों के तहत। वहाँ पर अंग्रेजी जो भी सेना थी, ठीक, उसमें हम सबसे पहले बता देना चाहते हैं कि भारत में कंपनी के बढ़ते राजनीतिक प्रभाव, भारत में जब कंपनी का प्रभाव बढ़ते गया, यहाँ के स्थानीय जो भी नवाब थे, यहाँ के शासक थे, उनको हरा करके उन पर सत्ता पर काबिज होते गए जब कंपनी, तो उनके राजनीतिक प्रभाव पर वहाँ के संसदीय नियंत्रण, नियंत्रण के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा समय समय पर जो है अधिनियम पारित किए गए। अर्थात कंपनी जो तो यहाँ पर शासन कर रही थी, लेकिन वो शासन किन तौर तरीकों को अपना करके करेगी, इसके लिए जो है कानून जो बनता था वो ब्रिटेन में बनता था और वहाँ पे कानून बनता था और भारत में जो है कानून वो लागू होता था। अंग्रेज जो है यह जो है कंपनी जो है इस यह जो है लागू कर किया करती थी भारतीय लोगों पर तथा भारतीय जनमानस पर, भारतीय जन समुदाय पर, भारतीय आवाम पर, ठीक। तो इन अधि अधिनियमों ने ही भारतीय संविधान के निर्माण के लिए आधार तैयार किया। जो भारतीय संविधान हमारा निर्माण हुआ है वह जो भी अधिनियम आए उनमें धीरे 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 करके जो है सुधार किया गया, ठीक। और वही सुधार जो है भारतीय भारतीय संविधान का जो है आधार तैयार करता है। सर्वप्रथम जो है रेगुलेटिंग एक्ट आया, ठीक, सन सत्रह सौ तिहत्तर में, ठीक। तो इसमें क्या था कि कंपनी में जो है भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार जो है बढ़ गया था, ठीक। इसमें जिस बहुत ज़्यादा अधिक स्तरों पर जो है इसमें यहाँ के लोगों के साथ जो है दुर्व्यवहार किया जाता था। इसको लेकर के है ब्रिटेन जो है एक कानून बनाया भारत के लिए, ठीक, कि इन इन तरीकों से जो है वहाँ पर शासन किए जाएंगे, ठीक। तो इसी के बारे में जो है आपको पढ़ना है और इसी के तहत जो है किन तरीके तो देखना है कि उच्चतम न्याय उच्चतम न्यायालय की स्थापना होता है, ठीक। पिट्स इंडिया एक्ट के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद चार्टर एक्ट आता है। चार्टर एक्ट जो आता है, चार चार्टर एक्ट है, इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है और प्रत्येक बीस वर्ष के लिए जो है ये आगे बढ़ा दिए जाते हैं। पहला चार्टर एक्ट सन सत्रह सौ तिरानवे में आता है, दूसरा चार्टर चार्टर एक्ट जो है अठारह सौ तेरह में आता है, तीसरा चार्टर एक्ट जो है अठारह सौ तैंतीस में आता है, चौथा चार्टर एक्ट जो है अठारह सौ तिरपन में आता है, ठीक। और उसके बाद आता है भारतीय शासन अधिनियम, ठीक। भारत शासन अधिनियम सन अठारह सौ अंठावन का। आपको पता होगी कि अठारह सौ सत्तावन में जो है सिपाही विद्रोह हुआ और इस विद्रोह के पश्चात जो है अठारह सौ अंठावन में जो है आपको भारत शासन अधिनियम आता है। आप लोगों को मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था उसको विद्रोह क्यों कहा जाता है। आप लोग मुझे कमेंट में एक चीज़ का प्रश्न प्रश्न का जवाब दीजिए। आप सभी सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हैं कि विद्रोह किनको कहते हैं, ठीक, विद्रोह किनको कहते हैं, ठीक। तो उसके बाद आते हैं कि उसके बाद जो है भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ में आता है। यह भारतीय परिषद अधिनियम जो है ये भी जो है चार बार आते हैं। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ का, उसके बाद दूसरे जो भारतीय परिषद अधिनियम जो आता है अठारह एटीन एटीन नाइन्टी टू में आता है, अर्थात अठारह सौ बानवे में। और तीसरा भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ में आता है, जिसको कि मार्ले मिंटो सुधार या रिफॉर्म के नाम से भी जाना जाता है। क्या नाम से जाना जाता है? तीसरे भारतीय परिषद अधिनियम जो कि उन्नीस सौ नौ में आया तो उसको मार्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है। चौथे पॉइंट की बात करें, चौथे पॉइंट की, ठीक, तो चौथे पॉइंट में जो भारतीय परिषद अधिनियम जो उन्नीस सौ उन्नीस में आया, जिसको कि मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है, मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, ठीक, यह आता है उन्नीस सौ उन्नीस में। उसके बाद जो है आपको बता देना चाहता हूँ कि इसके बाद यह उन्नीस सौ उन्नीस में आया, उसके बाद जो है उन्नीस सौ पैंतीस में आपको आता है भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस का, भारत भारतीय शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस का। तो इसके बारे में जो है विशेष रूप से हम लोग जो है, और उसके बाद आता है हमारा स्वतंत्रता अधिनियम, भारत शासन भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो इन चीज़ों को जो है हम आगे कवर करेंगे। हम कल से जो है निश्चित तौर पर आपको जो है पहला रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में हम लोग बहुत अच्छे तरीके से इसको एक एक चीज़ों को करके जो है हम लोग देखेंगे। उसके बाद पिट्स इंडिया एक्ट पहला चार्टर, और उसके बाद चार्टर एक्ट को, और इन तरीके से जो हम आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों आपको हमसे जुड़े रहिए। और एक बात और बता देना चाहते हैं, आप अपने इर्द गिर्द जितने भी स्टूडेंट आप लोगों से जुड़े हुए हैं जिनको कि अभाव है कहीं पढ़ने को लेकर के, उनके पास कोई भी चीज़ को लेकर के जो है अगर अभाव है, क्योंकि देखिए मेरे मैं आप सभी को ये सारी चीज़ें जो है बताने का एक ही मुख्य मेरा मकसद है, क्योंकि मैंने भी जो है चीज़ों की कमी, साधनों की कमी, एक तरीके से कह लीजिए काफ़ी अभाव की कमी, अभावग्रस्त जो चीज़ें होती है उसको जो है महसूस की है कि क्या चीज़ें होती है ये सारी चीज़, ठीक, कैसा लगता है ये गरीबी। इस गरीबी पे तो हम जो है आपको एक और बात बोलना चाहेंगे, उसको हम सुविचार के तौर पे जो है भूगोल में आपको हम देने वाले हैं, लेकिन अभी हम बोल देते हैं कि अमीरी के कब्र पर पनपी हुई गरीबी जो होती है बड़ी ही जहरीली होती है। आप लोग थोड़ा इसको गौर कीजिएगा, अमीरी के कब्र पर पनपी हुई गरीबी बड़ी ही जहरीली होती है। ठीक है दोस्तों, तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि क्योंकि मैं कहना क्या चाहूँगा, क्योंकि मैं आपको तो परा, कुछ पराये तो समझ के चलता ही नहीं। आप सभी को मैं ये भी बोलता हूँ कि आप मेरे भाई बहन हैं, इतना हम सोच करके चलता हूँ। और कोई भी व्यक्ति अपने भाई बहन को जो है कभी भी धोखा में नहीं रख सकता, ठीक, क्योंकि आप अपने हैं। तो बस दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में और रेगुलेटिंग एक्ट के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।